Hello everyone, welcome to my channel Learn with Fayeja. आज हम एक ऐसी हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे कि आप यहाँ पे देखिए कि फेफड़ों में कफ जमा हो गया है, तो फेफड़ों में किस कारण से कफ जमा होता है, छाती में आपको बहुत ज़्यादा कफ जमा हो गया है, बलगम जमा हो गया है, तो इसे कैसे निकाल सकते हैं। बार बार आपके गले के पीछे, नाक के पीछे बलगम बनता रहता है, या फिर आपकी नाक जो है वो बहती रहती है, पूरी तरह से भरी हुई नाक है। बार बार आपको गला साफ करने जाना पड़ता है। जाहिर सी बात है गले के पीछे बलगम होगा तो आप बोल नहीं पाओगे, सांस ठीक ले तरीके से नहीं ले पाओगे, तो उसके कारण आपको बार बार अपना गला साफ करना पड़ेगा और आपको गीली खांसी भी आ रही है। तो ये जो सभी हेल्थ प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने वाली मेडिसिन के बारे में सीखेंगे। उस मेडिसिन का नाम है म्यूसिनेक्स 600 टैबलेट। तो इसके बारे में ये जो सारे कंटेंट आप यहाँ पे देख रहे हैं इस स्लाइड में, ये कंटेंट पे आज का हमारा VIDEO LECTURE रहेगा, तो आप लास्ट तक बने रहिए। अगर आपको भी ये जो सारी समस्याएं हैं उससे बाहर निकलना है तो आप mucinac tablet ले सकते हैं। लेकिन कब लेना है, किस कंडीशन में लेना है, उसकी कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या है, वार्निंग्स क्या है, क्या साइड इफ़ेक्ट्स रहती है, इसकी सारी जानकारी आपको मेरे आज के VIDEO LECTURE में मिलेगी। सबसे पहले समझते हैं म्यूसिनेक जो है वो म्यूकोलाइटिक एजेंट है, एक ऐसी क्लास की मेडिसिन है जिसे कहते हैं म्यूकोलाइटिक, यानी कि म्यूकस को वो पतला कर देता है। उसका जो ब्रांड नेम है वो है Mucinex 600। Sugar free orange flavour में एफर्वेसेंट टैबलेट्स अवेलेबल है, तो ऑरेंज फ्लेवर और शुगर फ्री भी कंटेंट यहाँ पे लिखा हुआ है। सिप्ला उसे मैन्युफैक्चर करती है। आप मैन्युफैक्चरिंग के बारे में और भी जानेंगे, उससे पहले जानते हैं सॉल्ट कंटेंट। तो उसमें जो सॉल्ट कंटेंट है वो ये है कि एसिटाइल सिस्टीन। तो एसिटाइल सिस्टीन जो है वो 600 एम जी है, इसलिए इसे म्यूसिनेक्स 600 कहा जाता है। म्यूसिनेक इसीलिए because म्यूसी, अ, जो म्यूकोलाइटिक एजेंट है वो एक तरीके से ये एसिटाइल सिस्टीन रहता है जो आपके म्यूकस को पतला कर देता है। मैन्युफैक्चरिंग सिप्ला लिमिटेड कंपनी करती है, इंडिया की मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है। इसका जो हेड ऑफिस है वो कहाँ पे है? मुंबई में। आप सीखेंगे यूजेस के बारे में कि म्यूसिनेक कब ले सकते हैं। तो न्यूमोनिया की condition, bronchitis, RTI, excessive mucus, obstructive lung disease और प्रोडक्टिव कफ विथ म्यूकस। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आरटीआई यानी कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस। अब ब्रोंकाइटिस के बारे में यहाँ से सीखेंगे कि ब्रोंकाइटिस में क्या होता है। जब भी एयरवेज नॉर्मल होते हैं तो ये जो, अ, पार्टिकल्स है, ग्लोबिड सेल है, वो इस तरीके से मूव होते हैं। अब ये जो ग्लोबेट सेल है उसमें म्यूकस इंक्रीज होता है। तो म्यूकस इंक्रीज होने से क्या होता है, तो ये जो सेल है वो थिक हो जाता है। थिक होने के बाद इसकी जो लाइनिंग है वो भी थिक हो जाती है, जिसके कारण हमारी जो ब्रोंकियोल्स ट्यूब्यूल्स है इसका डायमीटर क्या हो जाता है, छोटा हो जाता है और आपको ब्रीथिंग करने में, सांस लेने में परेशानी होती है। इससे हमारी जो एयरवेज है, जो सिलिया है, जो ये जो हेयर सेल्स है छोटे छोटे, वो आपके डैमेज हो जाते हैं। Now video के बीच में मैं आपको एक छोटी सी एड ब्रेक लेके बताना चाहती हूँ। हमारी एक न्यू लॉन्च बुक है जिसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट। तो आपको भी हमारे साथ इसे ही स्टडी करना अच्छा लगता है तो आप ये जो हमारी बुक है वो परचेज़ कर सकते हैं। ये बुक आपको only rupees seven forty nine में मिलेगी। इस व्हाट्सअप नंबर के थ्रू कांटेक्ट कीजिए, आपको अपनी जो बुक है वो फ्री डिलीवरी में अपने घर पे मिल जाएगी। अब हम लेबल स्टडी के बारे में बात करेंगे तो इसकी जो लेबल स्टडी है वो ये है कि एफरवेसेंट टैबलेट है। वो सादी सिंपल सी टैबलेट नहीं है, एफरवेसेंट टैबलेट है। तो एक पैक में आपको टोटल टेन टैबलेट्स मिल जाती है। उसका सॉल्ट कंपोजिशन लिखा हुआ है, ब्रांड नेम है, एफरवेसेंट टैबलेट है, इसका जो जेनरिक नेम है वो भी यहाँ पे लिखा हुआ है। अब बात करेंगे कि एफरवेसेंट टैबलेट में होता क्या है। जब भी आप आ, फुल ग्लास पानी लेंगे इस तरीके से जो पिक्चर्स में दिखाया हुआ है, उसके बाद ये जो टैबलेट है वो आपको पानी में इस तरीके से डालनी है और ये जो छोटे छोटे बबल्स निकल रहे हैं पूरी तरीके से, इस तरीके से ये जो टैबलेट है वो पूरी पानी में घुल जाएगी। घुल जाने के बाद आपको यही ड्रग वाला पानी आपको कंज्यूम कर लेना है, पी लेना है। वर्किंग के बारे में सीखेंगे कि ये मेडिसिन वर्क कैसे करती है, म्यूकस को कैसे पतला करती है। तो ये मेडिसिन चेस्ट में और गले में जमा हुए बलगम को पतला कर देती है। ऐसा होने पर वो हमारी बॉडी से इजीली निकल जाता है और पेशेंट को धीरे धीरे आराम मिलता है, बलगम की समस्या से राहत मिल जाती है। तो इसे वो क्या करेगी, पतला कर देगी। अब हम डोज के बारे में सीखेंगे इसका डोज क्या है। तो इसका जो डोज रहता है वो एडल्ट और 14 साल से जो कम के बच्चे हैं वो उसे नहीं लेना है, इसे मेनली एडल्ट कैटेगरी लेगी, उसे ही प्रिस्क्राइब करना है। तो ये टैबलेट को सिंगल डोज में दिया जाता है, यानी कि पर डे आपको एक ही मेडिसिन लेनी है। प्राइस के बारे में सीखेंगे कि इसकी जो लेटेस्ट प्राइस है 2024 की, वो आपको रहती है 10 टैबलेट्स की रुपीज़ three hundred twenty two point eighty two. इसके टोटल 10 टैबलेट्स की पैक की आपको ये लेटेस्ट प्राइस रहती है। साइड इफ़ेक्ट्स देखेंगे, इसकी साइड इफ़ेक्ट्स क्या है। तो headache, nausea, vomiting, stomach pain, diarrhoea, fever, skin पे रेसेस हो जाना, फिर इंडाइजेशन जब भी फील होता है, बर्निंग भी होती है, लॉस ऑफ एपेटाइट। तो ये जो सारी कंडीशंस हैं वो बेसिक सी कॉमन से साइड इफ़ेक्ट्स हैं। ये कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स आपको mucinac के साथ मिल जाएगी।
अगेन मैं आपको छोटी सी एक ब्रेक लेके बताना चाहती हूँ। हमारी एक बुक है जिसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट, यानी कि बीमारियाँ और उनका उपचार। तो आपको ये बुक चाहिए तो उसके लिए आप इस व्हाट्सअप नंबर के थ्रू कांटेक्ट करें और अपनी जो बुक है वो फ्री डिलीवरी में अपने घर पे रुपीज़ सेवन फोर्टी नाइन में मंगवा सकते हैं। कॉन्ट्राइंडिकेशंस यानी कि वार्निंग देखते हैं इसकी, कैसे पेशेंट को ये मेडिसिन नहीं देनी है और अवॉइड करनी है। तो चौदह साल से कम के जो बच्चे हैं उसमें ये मेडिसिन सजेस्ट नहीं करनी है। अगर किसी को एलर्जी है या फिर liver disease, kidney disease, Steven Johnson syndrome, तो ये कंडीशन में पेशेंट को अवॉइड करना है, जिसके कारण पेशेंट को आप यहाँ पे देख सकते हैं गैस्ट्रिक अल्सर हो सकता है, हार्ट डिजीज़ हो सकती है, जो फैटी डिपोजाइट्स है वो जमा हो जाते हैं। तो इस तरीके से पेशेंट को ये वार्निंग है जो कि ध्यान में रखनी है। उसके अलावा गैस्ट्रिक ब्लीडिंग हो जाना, पेप्टिक अल्सर यानी कि स्टमक में ये जो छाले पड़ गए हैं, डिओडेनल अल्सर हो गया है, ब्रेस्ट फीडिंग प्रेगनेंसी में हार्ट फेलर, हाइपरटेंशन और रीनल डिजीज, तो ये जो सारी कंडीशंस हैं उसमें भी पेशेंट को ये मेडिसिन नहीं देनी है, स्ट्रिक्टली अवॉइड करनी है। प्रेगनेंसी कैटेगरी इस मेडिसिन की है कि प्रेगनेंसी में ये मेडिसिन सेफ नहीं है, तो इसके अल्टरनेटिव आपके जो गायनेकोलॉजिस्ट हैं वो सजेस्ट करेंगे आपकी हेल्थ कंडीशन चेक करके। तो आपकी जो भी हेल्थ कंडीशंस हैं वो चेक करके आपके जो गायनेकोलॉजिस्ट हैं वो mucinac के अलावा आपको बलगम को रिलीव करने के लिए मेडिसिन सजेस्ट करेंगे। ड्रग ड्रग इंटरेक्शन सीखेंगे तो यहाँ पे ये जो आप लिस्ट देख रहे हैं, ये लिस्ट के साथ हमें mucinac अवॉइड करनी है, पेशेंट को नहीं देनी है, खास करके इसे अवॉइड किया जाता है। तो यहाँ पे ये जो आप लिस्ट देख रहे हैं, ये कंटेंट और ये जो कॉम्बिनेशंस हैं उसके कॉम्बिनेशन के साथ हमें ये मेडिसिन अवॉइड करनी होती है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। ऐसे ही डिजीज़ एंड मेडिसिन के बारे में जानकारी चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को टर्न करना ना भूलें। Thank you for watching my video.